आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी का पहला संकेत, यानी कोई महिला संबंध बनाते ही उसे सबसे जल्दी कौन सा संकेत मिलता है कि वो प्रेग्नेंट है या नहीं है। और ये बहुत से यूट्यूबर ने बता रखा है कि इम्प्लांटेशन वाला संकेत बिल्कुल सही है कि इम्प्लांटेशन एक पहला संकेत होता है यदि महिला उसे समझ सके तो। पर क्या ये संकेत सभी महिलाओं को मिलता है? क्या ये संकेत में जो दर्द होता है इम्प्लांटेशन का वो कहाँ होता है? क्योंकि मैंने बहुत से यूट्यूबर का वीडियो देखा तो वो गलत बता रखे हैं कि दर्द की जो लोकेशन बता रखी है वो गलत बता रखी है और दर्द किस टाइप का होगा वो भी उन्होंने गलत बता रखा है। तो आज हम इसमें विस्तार से मैं पूरा एक एक पॉइंट आपको बताऊंगा। देखो इम्प्लांटेशन क्या होता है पहले मैं आपको ये बता दूं कि देखो फैलोपियन ट्यूब है, है ना, जो अंडाशय और गर्भाशय के बीच में एक ट्यूब होती है, वहाँ महिला का हर महीने एक अंडा बन के आता है और पुरुष का यदि उसमें स्पर्म अंदर जाता है तो उसे बोलते हैं हम जायगोट, और वो जायगोट ट्रेवल करता हुआ, ठीक है, यानी लगभग ट्रेवल करता हुआ वो बच्चेदानी में पहुंचता है। जब, अ, स्पर्म अंदर जाता है और बच्चेदानी तक पहुंचने में लगभग पाँच दिन का समय लग जाता है, समझ रहे हो आप। यानी आपका टाइम पीरियड आया था उससे बीसवें बाईसवें दिन, अगर किसी की एक महीने की साइकिल होती है तो बीसवें बाईसवें दिन लगभग इम्प्लांटेशन होता है। अब ये इम्प्लांटेशन यानी बच्चेदानी की दीवार में जो जायगोट बच्चा का भ्रूण जो फर्टिलाइजेशन होने के बाद में बना है वो न्यूट्रिशन के लिए उस दीवार के अंदर जाएगा, जिसको हम बोलते हैं दीवार के अंदर चिपकना या धंसना, अंदर जाना। अब ये धंसता है, है ना, दीवार में, यानी आप सोचो कि ये बच्चेदानी है, इस दीवार में धंसेगा तो एक हल्का सा दर्द होगा। अब ये दर्द जो यूट्यूबर बता रखे हैं कि मरोड़ी टाइप का दर्द आएगा तो ये बिल्कुल गलत है, और ये दर्द पेट में होगा तो ये बिल्कुल गलत है। देखो पहली बात तो आपको ये जानने की ज़रूरत है कि जो बच्चेदानी है वो आपके पेट में नहीं है, पेट के नीचे है, समझ रहे हो आप। यदि महिला कोई सलवार पहनती है जहां वो पजामे का नाड़ा बांधती है, या कोई साड़ी पहनती है जहां साड़ी ऊपर बांधती है अपनी कमर पे, उसके नीचे की साइड है, या कोई पैंट पहनता है तो वो बेल्ट बांधती है, उसके नीचे है बच्चेदानी। तो बच्चेदानी में इम्प्लांटेशन होगा तो भाई जहां इम्प्लांटेशन होगा वहीं तो दर्द होगा। यानी जो आपका पेल्विस है, है ना, आप जहां जो आपकी हड्डी है, कमर के नीचे जो हड्डी है बैठने वाली जो हड्डी है, इस हड्डी के सामने आप फ्रंट से देखेंगे तो एक एरिया दिखाई देता है। तो आपका जो यूट्रस है, आपकी बच्चेदानी है, वहाँ प्रेजेंट होती है, और वहाँ दीवार में यदि कोई अंडा जो जायगोट बना है और इतना सा बारीक होता है ये जायगोट, हमें आंखों से दिखाई नहीं देता, तो उस दीवार में जो चीज़ आंखों से दिखाई नहीं दे रही वो धसेगी तो कितनी तो ब्लीडिंग हो जाएगी और कितना दर्द होगा आप समझ सकते हैं। तो कोई छोटी सी सुई जितनी सी हमारी यहाँ चुभेगी तो हमें वहाँ हल्का सा चुभन वाला दर्द होगा, कभी भी मरोड़ी वाला दर्द नहीं होगा।
आपको अगर मरोड़ी वाला दर्द हो रहा है तो वो कोई और प्रॉब्लम है, आपके पेट में हो रहा है तो वो पेट की प्रॉब्लम है, ना कि बच्चेदानी की प्रॉब्लम है। मैं आपको समझाऊं, आपके पेट के निचले जहां आपका पेट ख़त्म हो रहा है, यानी आप सोचेंगे पेट मेरा यहाँ ख़त्म होता है, जहां आपकी कमर होती है, आप बेल्ट बांधते हैं, वहाँ एक हल्का सा आपको चुभन का दर्द महसूस होगा। और ये ज़रूरी भी नहीं कि हर महिला को ये महसूस हो, बहुत सी महिलाओं को ये महसूस होता है दर्द चुभन वाला, या अनकंफर्टेबल वहाँ महसूस होता है। मैं डायग्राम में भी आपको दिखा रहा हूँ कि अनकंफर्टेबल वाला वहाँ दर्द महसूस होता है और ये दर्द को हम बोलते हैं इम्प्लांटेशन। तो या तो आप ये सोच के देखो कि मैं, अ, संबंध बनाने के ये पाँच छः दिन बाद आपको महसूस होगा, या आपकी जो, अ, पीरियड साइकिल चलती है एक महीने की, अगर रेगुलर किसी को आती है तो बीसवें बाईसवें दिन ये संकेत उसको मिलेगा, दर्द वाला, चुभन वाला दर्द होगा, कभी भी मरोड़ी वाला नहीं होगा। मैंने किसी यूट्यूब का वीडियो देखा है, उसमें बोल रही थी कि वो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन की वजह से आपके पेट में मरोड़ी आती हैं, आपकी आंतों में मरोड़ी आती हैं। नहीं, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन होता है वो बच्चेदानी की दीवार की मरम्मत बनाए रखने के लिए होता है और उससे कभी भी मरोड़ी नहीं आएंगी, आपको मैं बता रहा हूँ। और जो पेट में बता रही हैं आंतों में मरोड़ी नहीं आएंगी, जबकि प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन तो उसका उल्टा काम करता है। हमारा पेट जब हम साफ होते हैं, फ्रेश क्यों होते हैं कि हमारे पेट में जो आंतों में एक मूवमेंट होता है, उल्टा वो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन तो उन मूवमेंट को कम कर देता है। इसकी वजह से प्रेगनेंसी में हमें कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहती है, यानी कब्जे की शिकायत रहती है उस प्रोजेस्ट्रॉन के हार्मोन की वजह से। यदि आपको पेट में कहीं जलन हो रही है या मरोड़ियाँ आ रही हैं तो वो आप, आप डॉक्टर को दिखाओ, आपको कुछ प्रॉब्लम हो रही है, है ना, आपकी आंतों में इन्फेक्शन हो रहा है, या आपको नीचे वाले पार्ट में जहां मैं बता रहा हूं वहां अगर मरोड़ी आ रही है, आपको क्रैम्प आ रहे हैं, तो आपकी बच्चेदानी में इन्फेक्शन है, प्रॉब्लम है, तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। इस भरोसे कभी ना बैठे रहें कि वो मेरा इम्प्लांटेशन का दर्द होगा, क्योंकि उन्होंने आपको गलत इन्फॉर्मेशन दे रखी है। दूसरा, इम्प्लांटेशन होता है तो वो ब्लीडिंग किस टाइप की होगी और कितनी ब्लीडिंग होगी, मैं उस पर बात करूं तो ब्लीडिंग जो होगी ये हम सभी महिलाओं को नहीं होगी, मैं आपको बता देता हूँ। क्योंकि ये एक आप सोचो, यहाँ अपन कई बार छोटी सी सुई चुभती है तो कितना दर्द होता है, एक दर्द के साथ में कितना ब्लड होता है, हल्का सा ब्लड चिपक दिखाई देता है या हल्की सी बूंद कहीं बाहर अपन को महसूस होगी कि ब्लड आया, तो वहाँ भी ऐसा ही होता है, कोई थोड़ा बहुत सा ब्लड आता है जो अंदर ही सूख जाता है, या तो या किसी को थोड़ा सा ज़्यादा होता है तो एक दो बूंद है ना वो बाहर आती हुई दिखाई देती हैं, जैसे पीरियड महिला को आता है वैसे एक दो बूंद बाहर आती हुई दिखाई देती हैं, इससे ज़्यादा नहीं था। उसको हम बोलते हैं इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग ब्लीडिंग, है ना। और वो भी बहुत ज़्यादा गहरी लाल नहीं होगी, क्योंकि वहाँ धक धक ब्लीडिंग नहीं होती, वहाँ हल्का सा ब्लड होता है और वो धीरे धीरे बाहर आता है तो पिंक हो जाता है, रेड कलर का ख़त्म हो जाता है।
ऐसा भी नहीं है कि वो ब्राइट रेड कलर का होगा, नहीं, वो हल्का सा पिंक कलर का सा, हल्का रेड कलर का सा स्पॉटिंग जैसी ब्लीडिंग होगी और वो भी हर किसी महिला को पता भी नहीं चलेगा। अगर कोई महिला ये सोचे कि मुझे ब्लीडिंग नहीं हुई तो क्या प्रेगनेंसी नहीं हुई, नहीं, प्रेगनेंसी उसको हो सकती है। किसी महिला को चुभन वाला दर्द नहीं हुआ या वो दर्द नहीं हुआ तो क्या उसको प्रेगनेंसी नहीं हुई? उसको प्रेगनेंसी हो सकती है। ये हंड्रेड परसेंट संकेत नहीं है। इसका मतलब ये है कि ये किसी को महसूस होगा, किसी को महसूस नहीं होगा। पर कुछ यूट्यूबरों ने बना रखा है और वो आप देख के मुझे कई बार कमेंट्स में भी पूछा है कि मुझे मरोड़ी आ रही है तो क्या मैं समझूं, तो भाई वो गलत इन्फॉर्मेशन आप देख के मुझसे आप पूछ रहे तो मैं यही कहूँगा कि ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है। या तो अनकंफर्टेबल होगा जो आप कमर के निचले हिस्से में सामने की तरफ, सामने की तरफ, वैसे दर्द की मैं लोकेशन दिखा रहा हूँ, उससे आपको पता चल जाएगा कि मैं कहाँ की बात कर रहा हूँ। यूट्यूब पे कई चीज़ें खुल के नहीं बोल सकते हैं हम, बट आप समझ सकते हैं कि जो बच्चेदानी होती है वो नीचे होती है। जहाँ आप सोचो कि कोई चीज़ अंगुली में चुभेगी तो अंगूठे में थोड़ी दर्द होगा, हल्की सी चीज़ चुभती है तो हमें थोड़ा सा चुभन वाला सा दर्द या अनकंफर्टेबल सा कि यार यहाँ कुछ चुभा है, तो वो हमारी अंगुली में ही होगा। तो ऐसे ही बच्चेदानी में जिस साइड में कुछ थोड़ा सा अनकंफर्टेबल सा दर्द आपको महसूस हो सकता है, या किसी किसी महिला को ये दर्द महसूस भी नहीं होगा, किसी किसी को ये ब्लीडिंग हो सकती है, किसी को ये नहीं हो सकती है। तो इम्प्लांटेशन का लगभग जो पहला संकेत होता है, अगर किसी को हो तो वो पहला संकेत समझ सकती है, किसी का नहीं हो और वो फिर भी जानना चाहती है तो उस दौरान वो एक ब्लड टेस्ट करवा सकती है। जो ब्लड टेस्ट होता है उससे वो बीटा एच सी जी से पता कर सकती है कि उसको प्रेगनेंसी हुई नहीं हुई, और ये ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता, टू हंड्रेड रुपीज़ यानी दो सौ रुपये के समथिंग ये टेस्ट हो जाता है बीटा एच सी जी। तो अनावश्यक चीज़ों से ना बच के आप ये टेस्ट करा सकते हैं यदि आपको बहुत जल्दी जानने की ज़रूरत है, नहीं तो आप टाइम पीरियड आपका मिस हो उसके दो या तीन दिन बाद में यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करके आप देख सकते। अगर डबल लाइन आए तो आप प्रेग्नेंट है, सिंगल लाइन आए तो आप नॉन प्रेग्नेंट है। उसका अलग से विस्तार से वैसे भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ।